बंदूक के लिए पहचान रखने वाले मुरेना जिले अब जलिय जीवों के क्षित्र में नई पहचान बना रहे हैं यहां बहने वाली चंबल नदी में घडियाल रिवर डॉल्फिन कच्छुय और अनिक प्रजातियों के पक्षी देखे जा रहे हैं इन जलिय जीवों को देखने के लिए बड़ी संख्या में पर्याटक पहुँच रहे हैं वर्तमान में नदी के अनिक स्थानों पर 136 प्रजातियों के पक्षी प्रवास बनें इसी तरह घडियाल रिवर डॉल्फिन के साथ विलुप्त प्रजातियों के कच्छुय चंबल नदी में सैलानियों को देखने को मिल रहे हैं जलिय जीव और पक्षीयों का पानी में इतराना पर्याटकों को अचम्भित भी करता है राश्ट्रिय चंबल घडियाल अभिहरंड में 2000 से अधिक घडियाल 5 सेकड़ा से अधिक मगर 65 रिवर डॉल्फिन तदा 750 से अधिक इंडिया निस्कीमर पक्षे विच्रण कर रहे हैं रेत और पानी में इनकी गतिविधिया सेलानियों को अपनी और आकरशित कर चंबल नदी में निरंतर आने के लिए प्रोटसाहित करती है चंबल नदी के प्रजदूशन मुक्त पानी की तलहटी पर मिल रहा शुद्ध भोजन इंडिया निस्कीमर को आकरशित करता है इंडिया निस्कीमर को देशी भाषा में पंचीरा कहते हैं सहलानियों का मानना है कि चंबल नदी गंगा से भी साफ है इस चंबल सफारी का प्रचार प्रसार होने के सांसाथ आवागमन के सुलब्स दास्ते तथा खानपान की व्यवस्ता होनी चाहिए अधियाल है और साथ साथ सो चालीज महरमच है डालफिन च्हेनवे है अभी जो ठंका समय चल रहा है नॉमबर से अगी तो इसमें भार से प्रवाशि प्रचि भी आ रहे है जैसे इंडियानिस्कीमर जैसे प्रचि आ रहे है जिसे बहुत से परटक आते तो मतलब एक आकरसन केंद बना हुआ है जिसे मतले राजे सुट्वापती है मैं यहां पर गुमने सेकेंड या थर्ड ताइम आरी हूं यहां पर गुमने और मुझे बहुत अच्छा लगा यूकि आज क्लाइमेट भी बहुत अच्छा था और गुमने के बाद हम लोग ने यहां पर ऐलिगेट पर गुमने जरूर ले करादे है चंबल सापानी कराने करे यहां पर यह बन लदी नथी इखा तो देखा दो तीन हाह यहां पर मगर मक्चो घडियाल भी देखा चंबल का पानी बहुत तफ़ा है यहां और अच्छी जगह है यह मैं अच्छा लग यहां पर एक्टिविट बहुते बच्चों के लिए करने के लिए आप यहां बच्चों आएंगे थोड़ा और फूट क्वालिटी हो जाए डवलप हो जाए तो ज्यादा बेटर रहेगा मैंने यहां रिवर में विजिट किया मुझे बहुत अच्छा लगा हमने बहुत सारे अलिगेटर्स देखे कि अच्छा लगा हम यहां बो आप अच्छा लगाए.